तो दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इस वीक के मार्केट का एनालिसिस और देखेंगे मार्केट कैसे वर्क कर सकता है, मार्केट में मूवमेंट किधर की तरफ आ सकती है। तो दोस्तों अगर आपने हमारी लास्ट वीक की मार्केट के एनालिसिस की वीडियो नहीं देखी है तो आप जाकर देख सकते हैं, पास्ट लाइव स्ट्रीमिंग में आपको मिल जाएगा। ओके, सेकंड जून को हमने ये वीडियो बनाई थी। तो दोस्तों इसमें जो हमने डिस्कस किया था वो डिस्कस किया था कि मार्केट दोनों ही तरफ मूवमेंट दे सकता है और आप संभल के ट्रेड करें, कॉल साइड बहुत ज़्यादा एग्रेसिवली बाय नहीं करें। तो अगर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे मार्केट क्लोज था, उसके बाद इस वीक जो लास्ट वीक था दोस्तों मार्केट यहाँ पे खुला और देखिए ऊपर की तरफ गया और फिर ऑलमोस्ट उतना ही नीचे की तरफ आ गया है। और ये सिनेरियो सभी जगह पर देखने के लिए मिलेगा। निफ्टी था ये, ये दोस्तों bank nifty का चार्ट है एंड ये है अपना फिन निफ्टी का चार्ट। ओके, तो सभी जगह पे सेम सिनेरियो मार्केट ने दिखाया है। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इस वीक के मार्केट के एनालिसिस की। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं, जिससे आपको हमारी आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन के लिंक मिलते रहें। तो दोस्तों अगर हम बात करें सबसे पहले निफ्टी की यहाँ पर, तो हम देखेंगे सबसे पहले वीकली टाइम फ्रेम में इसकी कैंडल। और अगर आप देखेंगे वीकली टाइम फ्रेम में दोस्तों इसकी कैंडल, देखिए अगर elliott wave थ्योरी की जरूरत पड़ेगी तो हम elliott wave थ्योरी के अकॉर्डिंग डिस्कस करेंगे, अदरवाइज दोस्तों नॉर्मल एनालिसिस रखेंगे जिससे आप ईजिली समझ सकें क्या चल रहा है मार्केट के अंदर। तो दोस्तों अगर आप देखेंगे यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी नेगेटिव की इन्वर्टेड हैमर की कैंडल है, बहुत ही अच्छी नेगेटिव की कैंडल है। तो आपको क्या करना है इस वीक के लिए दोस्तों इसका हाई मार्क कर लीजिए। जब तक मार्केट इसके ऊपर सस्टेन नहीं होता है तब तक बहुत एग्रेसिवली आपको कॉल साइड नहीं जाना है, ठीक है। तो ये निफ्टी का वीकली टाइम फ्रेम में दोस्तों कैंडल है। अगर हम डेली टाइम फ्रेम में चले जाएंगे और आरएसआई अगर हम देखें तो ये भी दोस्तों यहाँ पर ओवर बॉट जोन में है। ओके, तो अगर हम डेली टाइम फ्रेम में चलें और एनालिसिस करें इसका तो इसमें क्या हमें मिल सकता है। तो दोस्तों हमने लास्ट वीक भी डिस्कस किया था कि हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस लो से लगभग 16,831 से जो मार्केट ऊपर उठा है और यहाँ तक हम क्या करेंगे, एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट मार्क करेंगे। तो दोस्तों मार्केट इसका 38 पर 23%, ओके 38%। तो दोस्तों अभी हम दो ही लेवल मार्क करेंगे, आगे के लिए हम 61% में मार्क कर सकते हैं। तो दोस्तों ये लेवल्स हैं, यहाँ तक मार्केट मूव कर सकता है। तो देखिए यहाँ पे अभी मार्केट नीचे गिरा है तो हो सकता है थोड़ा सा ऊपर उठ के और फिर कॉन्टीन्यूसली यहाँ तक आ जाए, लगभग 18,300 तक मार्केट डाउन साइड आ सकता है, ठीक है। तो लेवल टू लेवल चलेंगे, जैसे पहला ये हो गया अपना 23% फिबोनाची रिट्रेसमेंट के अकॉर्डिंग। ओके, इसके बाद दोस्तों अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ये है अपना 38%, तो ये लेवल है। तो लेवल टू लेवल चलेंगे, अगर इसके नीचे सस्टेन कर गया मार्केट तो फिर यहाँ पे रुक सकता है। और यहाँ पे रुकने की एक और वजह है क्योंकि यहाँ पे दोस्तों पहले से भी मार्केट ने सपोर्ट लिया है, ठीक है। तो 18,000 इसका एक बेस्ट सपोर्ट का एरिया बन सकता है अगर बहुत फास्ट मार्केट नीचे गिरा तो, ठीक है। तो दोस्तों ये चीज़ यहाँ पे ध्यान रखेंगे। तो निफ्टी के अंदर ये सिनेरियो है। तो दोस्तों कॉल साइड के ट्रेड हमें क्या करना है, थोड़ा सा इग्नोर करना है, ठीक है। कॉल साइड के ट्रेड लेने से थोड़ा सा बचेंगे यहाँ पे।
और अगर आप ट्रेड करते भी हैं दोस्तों तो आपके लिए ये एक रिजेक्शन का एरिया है 18,773, इसको ज़रूर से ज़रूर मार्क कर लें। इसके ऊपर या इसके आसपास मार्केट जाता है दोस्तों तो आपको क्या करना है, एग्जिट करना है, ठीक है। और B T S T, B T S T के ट्रेड बिल्कुल भी नहीं करें कॉल साइड के, जब तक इस लेवल के नीचे मार्केट सस्टेन है। और इसके ऊपर अगर सस्टेन हो जाता है तो डेफिनेटली आप कर सकते हैं, लेकिन जब तक इसके ऊपर ब्रेकआउट देके सस्टेन नहीं होता तब तक आपको कॉल साइड की तरफ नहीं जाना है, ठीक है। तो इस वीक का सिनेरियो क्या है, मार्केट हो सकता है थोड़ा सा रिट्रेसमेंट लेके और फिर कॉन्टिन्यूसली नीचे की तरफ आ जाए, ठीक है। तो हमें यह करना है, लेवल्स मार्क कर लेना है। एक लेवल हम मार्क कर सकते हैं जो सपोर्ट का लेवल बन सकता है इसमें 18,317 एंड नेक्स्ट सपोर्ट का एरिया रहेगा 18,015, ठीक है। तो ये दोस्तों हमारा मार्केट का एनालिसिस हो गया इस वीक का। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ और है, एक सपोर्ट का लेवल यहाँ पे थोड़ा सा ये भी बन सकता है जो कि ये लेवल है, ठीक है। ये है अपना 18,465, तो इसको भी ध्यान रखें, इसको इग्नोर ना करें। तो दोस्तों इस वीक हमारा मार्केट क्या बता रहा है, देखिए या तो थोड़ा बहुत नीचे आके ऊपर की तरफ उठ के फिर नीचे आएगा, या फिर कॉन्टिन्यूसली पहले नीचे आ सकता है, यहाँ पे सपोर्ट लेके फिर ऊपर उठ के और फिर से नीचे की तरफ आ सकता है। तो इस तरह का कुछ मार्केट हमें अभी नज़र आ रहा है, ठीक है। तो ये दोस्तों अपना निफ्टी का एनालिसिस है। अगर हम देखें इसका ओ आई डेटा, ठीक है, तो अगर निफ्टी में हम आ जाएंगे ओ आई डेटा देखेंगे तो दोस्तों सबसे हाईएस्ट ओ आई डेटा 18,700, ठीक है, कॉल साइड में, एंड पुट साइड में दोस्तों 18,000 का सबसे हाईएस्ट ओ आई डेटा है। और अभी जो हमने मार्क लगाया यहाँ पे आपको दिखाया था सपोर्ट जोन, ये क्या है, ये भी 18,058 है, तो मार्केट यहाँ तक भी डाउन साइड आ सकता है। और अगर हम पीसीआर वैल्यू देख लें दोस्तों अभी इसकी, तो यहाँ पर 62.62 दिखा रहा है, which is negative signal for market, okay. तो ये ओवरऑल एनालिसिस है अपना निफ्टी का। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे दोस्तों अब हम bank nifty की। तो दोस्तों ये bank nifty का चार्ट है, इसको भी वीकली टाइम फ्रेम में लेके आ जाएंगे। और अगर आप देखेंगे इसकी लास्ट वीक की दोस्तों कैंडल, तो कैसी कैंडल थी, एक इंडिसाइसिव कैंडल थी। और इस वीक की अगर आप कैंडल देखेंगे तो कैसी कैंडल बनी हुई है, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एक इन्वर्टेड हैमर कैंडल है, ठीक है, विच इज़ नेगेटिव सिग्नल. तो कुछ नहीं करना है दोस्तों, हमें क्या करना है, यहाँ पे भी जैसे अभी हमने डिस्कस किया क्या निफ्टी के अंदर एक हाई मार्क कर लिया, यहाँ पे भी आप ये हाई मार्क कर सकते हैं जो कि अपना 44,459 के अराउंड आ रहा है, ठीक है, 44,459, इसको आप मार्क कर सकते हैं। जब तक मार्केट इसके ऊपर नहीं निकलता, ठीक है, इसके ऊपर सस्टेन नहीं होता, रिटेस्ट होके, तब तक यहाँ पे आपको कॉल साइड नहीं जाना है, ठीक है। तो कॉल साइड के बी टी एस टी के ट्रेड इसमें भी आपको इग्नोर करना है। अब अगर हम बात करें दोस्तों मार्केट कितना डाउन साइड आ सकता है, तो आ जाएंगे डेली टाइम फ्रेम में। और डेली टाइम फ्रेम में आने के बाद दोस्तों आपको एक इसमें लेवल बताएंगे, बहुत ही अच्छा लेवल है जो कि आपका रहने वाला है ये लेवल, ओके। ये है अपना 43,700 का लेवल दोस्तों। ये सपोर्ट जोन bank nifty में हम मार्क कर सकते हैं। अगर ये टूटता है, जैसे अगर आप क्लोजिंग देखें तो 43,989, तो लगभग दोस्तों यहाँ पे 289 पॉइंट का गैप है, ठीक है। तो अगर ये गैप दोस्तों टूट जाता है, मार्केट सस्टेन हो गया इसके नीचे, तो आपको जो नेक्स्ट टारगेट रहेगा वो रहेगा 43,206, ठीक है। तो यहाँ तक मार्केट डाउन साइड आ सकता है और ये एक्ट करेगा दोस्तों बहुत ही अच्छा सपोर्ट का लेवल, ठीक है। तो यहाँ पे इसको मार्क कर लें। इस वीक में देखिए मार्केट कॉन्टिन्यूसली नीचे आ सकता है, यहाँ पे हो सकता है थोड़ा सा ऊपर उठे और फिर नीचे की तरफ आ जाए, या फिर प्रेजेंट पॉइंट से दोस्तों थोड़ा ऊपर उठ के और फिर नीचे की तरफ जा सकता है। आपको ये कैंडल नहीं भूलनी है यहाँ पे, ठीक है। डेली टाइम फ्रेम में भी एक इन्वर्टेड हैमर है नेगेटिव की कैंडल दोस्तों। तो जब तक मार्केट इसके ऊपर नहीं सस्टेन हो जाता, कॉल साइड एग्रेसिवली बाय करके बिल्कुल भी नहीं जाना है। देखिए हम ये नहीं कह रहे उठ नहीं सकता मार्केट, थोड़ा बहुत उठ सकता है, लेकिन फिर से वापस नीचे की तरफ ऐसे करके आ सकता है, ठीक है। दो लेवल है, एक रिजेक्शन का लेवल 44,459, ठीक है, और एक सपोर्ट का लेवल 43,700। अगर ये टूटा तो आपको मार्केट 43,200 के आसपास दिखेगा, ठीक है। तो ये ओवरऑल सिनेरियो है bank nifty का, ठीक है। तो अगर हम elliott wave थ्योरी के अकॉर्डिंग देखें दोस्तों, तो अभी हम कुछ ऐसे मार्क कर रहे हैं, ए, ठीक है, बी और ये सी, इस कंडीशन में मार्केट नीचे की तरफ आ सकता है, ओके। अब इसमें एक चीज़ और ध्यान रखनी है आपको, यहाँ पे आप एक ट्रेंड लाइन मार्क कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप ट्रेंड लाइन मार्क करेंगे दोस्तों तो आप देखेंगे मार्केट कॉन्टीन्यूसली इन्हीं लेवल्स पे कहीं ना कहीं चल रहा है, ये देखिए, ठीक है। ये यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन को भी मार्क कर लें। अगर मंडे के दिन में दोस्तों मार्केट नीचे आता है इसके, ठीक है, जैसे कॉन्टीन्यूसली अगर नीचे suppose gap down opening opening हो गई यहाँ पे, तो आप मान के चलिए मार्केट इस ट्रेंड लाइन को रीटेस्ट करने के लिए ऊपर उठ सकता है, ठीक है, और फिर वापस नीचे की तरफ आ सकता है। तो इस चीज़ का आपको थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखना है। अब दोस्तों अगर हम बात करें मार्केट ऊपर की तरफ ब्रेकआउट कर गया, मतलब सपोज अगर मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ ब्रेकआउट कर गया, तो दोस्तों आप मान के चलें forty eight, forty four thousand eight hundred का आपका टारगेट का लेवल रहेगा कॉल साइड का, और ये अप टू हो सकता है दोस्तों 45,000 तक, ठीक है। तो अगर मार्केट इसके ऊपर सस्टेन हुआ, सपोज मार्केट यहाँ से ही नीचे आया, सपोर्ट लिया और ऊपर की तरफ निकला दोस्तों, तो 44,800 से लेके 45,000 तक का आपका टारगेट का लेवल निकल सकता है bank nifty के अंदर, ओके। बट ये आपको ध्यान रखना है 44,459 के ऊपर अगर सस्टेन हो रिटेस्ट होके तभी आपको ये टारगेट के लिए जाना है, ठीक है। तब तक दोस्तों आपको यहाँ पर एक छोटा मोटा ऊपर की तरफ कॉल साइड का ट्रेड और बाकी नीचे की तरफ मार्केट चल सकता है, ओके। तो ये दोस्तों अपना bank nifty का एनालिसिस हो गया। अगर हम देखें इसका ओ आई डेटा, तो bank nifty का ओ आई डेटा अगर आप देखें तो पी सी आर वैल्यू अगर हम इसकी देख लें दोस्तों यहाँ पे, तो इसकी पी सी आर वैल्यू भी 67 दिखा रहा है, ओके। तो लगभग ये भी नेगेटिव ही है, लगभग क्या दोस्तों ये भी नेगेटिव ही है मार्केट, ओके। और अगर हम देखें यहाँ पे तो 40 लेवल है दोस्तों ये 44,000 सबसे हाईएस्ट कॉल साइड, ओके। और अगर मार्केट में पुट साइड देखें तो 42,500 सबसे लोएस्ट मार्केट दिखा रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो ये 42,500 सबसे हाईएस्ट पुट राइटिंग इस लेवल पे हो रही है। और अगर हम देखें यहाँ पे कॉल साइड 44,000, तो काफ़ी स्पेस है दोस्तों बीच में। और अगर हम देखें bank nifty को जैसे हम डिस्कस कर रहे हैं तो 43,200 का लेवल हम भी यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है। और ओ आई डेटा के अकॉर्डिंग 42,500, मतलब हम लगभग दोस्तों वन थाउजेंड पॉइंट पहले का लेवल देख रहे हैं, ठीक है। तो यस मार्केट देखो नीचे आ सकता है, ओके दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे ये अगर आप देखें तो 43,500 एक ओ आई डेटा यहाँ पर भी है bank nifty के अंदर, जो कि अपडेट हो सकता है। ये दोस्तों यहाँ पे सपोर्ट दे सकता है, ये है अपना 43,500 का लेवल, ठीक है। तो यहाँ पे ये बढ़ सकता है, अभी मंडे के दिन इसमें काफ़ी चेंजेस होने वाले हैं, ठीक है, डेफिनेटली चेंजेस होंगे इसमें। तो मे बी शायद 43,500 सबसे हाईएस्ट पुट साइड की तरफ ओ आई डेटा हो जाए और यहाँ से ये हट जाए, ठीक है। तो ये चीज़ हो सकती है, बट कोई नहीं दोस्तों, मार्केट में एनालिसिस कर लेंगे मंडे के दिन का भी। फिलहाल जो हमारे पास सबसे हाईएस्ट स्ट्राइक पॉइंट है वो है 42,500 पुट साइड में, और कॉल साइड में दोस्तों 44,000 का लेवल, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे ध्यान रखेंगे। बाकी दोस्तों मार्केट नेगेटिव की तरफ ही है, लेकिन अगर आप देखेंगे यहाँ पे ये देखिए पुट साइड का भी काफ़ी अच्छा राइटिंग हो रही है दोस्तों यहाँ पे। तो अगर कॉल राइटर्स यहाँ से हट गए और पुट राइटर्स दोस्तों इंक्रीज होगा यहाँ पे, तो मान लीजिए 44,000 से बढ़ के मार्केट ऊपर की तरफ निकल सकता है, और जो हम डिस्कस कर रहे थे 44,800 तक मार्केट जा सकता है, तो ये चीज़ निकल कर आ सकती है अगर अच्छे से सस्टेन हो गया मार्केट तो, ठीक है। तो ये दोस्तों अपना bank nifty का एनालिसिस है। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे दोस्तों अब हम फिन निफ्टी की। ओके दोस्तों, तो ये फिन निफ्टी का चार्ट पैटर्न है। देखिए यहाँ पे ऑलमोस्ट ये bank nifty की तरह ही है दोस्तों। और लास्ट टाइम भी हमने डिस्कस किया था bank nifty में भी और इसमें भी। इस बार भी दोस्तों अगर आपको दिखाएं यहाँ पे तो मार्केट गाइस देखिए यहाँ से कॉन्टीन्यूसली, ये देखिए यहाँ से कॉन्टीन्यूसली ऊपर गया, ठीक है। और अगर आप देखें ये चीज़ यहाँ पे, इस चीज़ को ध्यान से देखिए दोस्तों, ये चीज़ यहाँ पे देखिए मार्केट ऑलमोस्ट इक्वल क्या बनाया है, हाई बनाया हुआ है, और यहाँ पे नेगेटिव डाइवर्जेंस देखिए कितना तगड़ा बनाया मार्केट ने, ठीक है। तो मार्केट दोस्तों यहाँ से नीचे की तरफ गिर सकता है। अगर आप देखें तो एम पैटर्न दिखा रहा है यहाँ से, ये भी ठीक है, ये भी एम पैटर्न का फॉर्मेशन कर सकता है मार्केट, ओके। बट हमें अभी क्या करना है, बहुत ज़्यादा नेगेटिव नहीं होना है, क्योंकि अभी हम क्या देख रहे हैं यहाँ पे, अभी हम देख रहे हैं दोस्तों यहाँ से लेके यहाँ तक का फिबोनाची रिट्रेसमेंट के अकॉर्डिंग मार्केट रिट्रेसमेंट ले सकता है, ठीक है, जो कि लेवल्स हैं इसके यहाँ पर nineteen thousand seventy five, okay, and next target का लेवल हम मार्क करेंगे 18,729। इसके नीचे भी जा सकते हैं, बट अभी हम दो ही लेवल मार्क करके रखेंगे फिबोनाची रिट्रेसमेंट के अकॉर्डिंग। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ये लेवल मार्क कर लेना है, ये जो हाई है इसका जो कि अपना 19,619, इसको आप ज़रूर मार्क कर लें, ठीक है। फिन निफ्टी में 19,619 का लेवल मार्क करके रखें, ओके। तो दोस्तों मार्केट में और एक इसमें सपोर्ट का लेवल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो भी मार्क करके रखें, जैसे कि अभी हमने bank nifty में डिस्कस किया था। ये है अपना 19,285 का लेवल, ठीक है, 19,285 का लेवल। तो दोस्तों अगर ये लो टूटता है, ये लेवल टूट जाता है, तो आप मान के चलिए मार्केट यहाँ तक डाउन साइड आ सकता है, मतलब 19,075 का लेवल मार्केट दिखा सकता है। ओके, तो आपको क्या करना है, 19,285 तक थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी में करते रहें और जैसे ही लो टूटे आप क्वांटिटी इंक्रीज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ओवरऑल सिनेरियो है दोस्तों फिन निफ्टी का। अगर इसमें मार्केट कॉल साइड की तरफ मूवमेंट देता है, सपोज मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ उठ जाता है और इसमें भी अगर आप देखें दोस्तों, ठीक है, अगर इसमें आप देखेंगे तो डेली टाइम फ्रेम में इसमें भी आपको एक इन्वर्टेड हैमर दिखेगी। ये देखिए, ये देखिए नेगेटिव ही कैंडल है दोस्तों, बहुत ही अच्छी। और अगर हम वीकली टाइम फ्रेम में चले जाएंगे, ये दोस्तों, तो अगर आप देखेंगे ये वीकली टाइम फ्रेम में नेगेटिव कैंडल काफ़ी अच्छी। तो दोस्तों आप मान के चलिए ये हाई बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ठीक है। जब तक ये मूव नहीं, जब तक मार्केट इसके ऊपर सस्टेन नहीं होता है तब तक आपको बहुत एग्रेसिवली कॉल साइड नहीं जाना है। थोड़ा बहुत मार्केट ऊपर की तरफ मूव हो सकता है तो आप कॉल साइड का ट्रेड ले सकते हैं, लेकिन उसको एज आ स्कैल्पिंग लें, ठीक है, या फिर एज आ Intraday का ट्रेड लेके आप निकल सकते हैं। इसको BTST बनाने की कोशिश नहीं करें, ठीक है। जब तक आपको कॉन्फिडेंस ना हो अपनी स्टडी पे तब तक इसको BTST बनाने की कोशिश नहीं करें, क्योंकि मार्केट यहाँ से ऊपर जाके अच्छा खासा डाउन साइड आ सकता है लगभग 19,075 के लेवल तक, ठीक है। और अगर पहले मार्केट नीचे की तरफ आ गया तो यहाँ से सपोर्ट ले सकता है 19,285, ओके, और फिर ऊपर उठ के फिर नीचे की तरफ आ सकता है। तो ये ओवरऑल सिनेरियो निकल कर आ रहे हैं मार्केट के अंदर। और अगर मार्केट सस्टेन हो गया दोस्तों यहाँ पे जो हमने हाई लगाया है इसके ऊपर, तो आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे दोस्तों इतना ईजी नहीं है सस्टेन होना। यहाँ पे आपको क्या करना है, एक तो यहाँ पे जोन बना लेना है, ये इसके ऊपर रीटेस्ट होकर अगर सस्टेन होता है तो हम कह सकते हैं मार्केट ऊपर की तरफ मूव कर सकता है। इस कंडीशन में दोस्तों इसका अगर हम टारगेट का लेवल देखें तो क्या आ सकता है, इसका टारगेट का लेवल आ सकता है 19,800 तक, बट उसके लिए रीटेस्ट होकर अगर सस्टेन हो दोस्तों तब आप ले सकते हैं 19,800 तक का टारगेट, ठीक है। अब इसका अगर हम ओ आई डेटा देख लें फिन निफ्टी का, तो वो क्या बता रहा है वो भी देख लेते हैं। तो अगर हम फिन निफ्टी में आएंगे दोस्तों यहाँ पे, तो सबसे हाईएस्ट ओ आई डेटा 19,500, ठीक है, और अभी हम बात कर रहे हैं 19,800, तो 500 इससे पहले बढ़ जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो 500 अगर हम मार्क करेंगे तो नीचे की तरफ है 19,500। ये देखिए कॉल साइड में दोस्तों यहाँ पे दिखा रहा है, मतलब बहुत दूर है हमारा कॉल साइड का जो सिनेरियो इसमें दिखा रहा है 19,500, तो यहाँ आ रहा है, मतलब इस रेंज तक भी मे बी मार्केट ना पहुँचे, ठीक है। और अगर हम देखेंगे दोस्तों इसमें पुट साइड में, तो पुट साइड में दिखा रहा है 19,000। तो ये दोस्तों अभी हमने डिस्कस किया कि मार्केट इस लेवल तक डाउन साइड आ सकता है, ठीक है। अगर मार्केट में ये लो टूट जाता है 19,285 तो आपको मार्केट 19,000 तक मिल सकता है, और यही ओ आई डेटा भी दिखा रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखें थोड़ा सा, मतलब इस वीक में कॉल साइड जब तक आपका रिजेक्शन का एरिया के ऊपर सस्टेन नहीं होता मार्केट तब तक कॉल साइड नहीं जाना है, और सस्टेन हो जाता है तो आप जा सकते हैं कॉल साइड, बट रीटेस्ट चाहिए होगा मैं सस्टेन होने के लिए। तो ये ओवरऑल सिनेरियो है दोस्तों इस वीक के मार्केट का। तो दोस्तों यहाँ पर अपना एनालिसिस कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम and thank you for watching.